कि मैं नहीं में जासु कुमार महातो आंड आइए दोस्तों हम लोग के बारे माध्यत करते हैं दोस्तों एक चीज़ याद रखिएगा किसी प्रकार का कंस्ट्रक्शन को सही सही बनाने के लिए हमको पढ़ना बहुत जरूरी है और विसे सुरूप से उन सारे स्टूडेंस को जिनका सिकेंड लैंग्वेज इंग्लिस है उनको तो पढ़ना होगा वह आगे नहीं बढ़ सकते और भी बहुत तरह का जो पैराग्राफ लिखना चाह कि टेंस का बहुत और नियां कैसे होते हैं 72 रूस कैसे होते हैं इस पर में बात करूंगा दोस्तों चलिए अध्यान करते हैं प्रजन बढ़ना से पास्ट में भी चार बहुत बाटा गया है पास्ट इंफिनिट टेंस पास्ट कंचीने वस्पास्ट अच लिपाइब करेंगे यहां पर देखिए कुछ लिखा हूँ चाहर यह फोर इंटूस इस तो इसको देखे पहले यह इसे दोड़ा जाहर नीचे सिंटेंस में देखेंगे 6 sentences में लिखा हूँ, sentence को 6 बहागो में मैं बात रहा हूँ, ध्यान दिजेगा affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence, interrogative negative sentence with interrogative with wh word, wh word मतलब wh word family का जो सर्द होंगे हो और interrogative negative with wh word, इस परकार से 6 sentence यानि कहने के पिपलब है यह जो हम present degli intent परहेंगे इसका 6 बहाग में पढ़ना पड़ेगा फिर प्रजेन का 6 बाग इस तरह से चारों का अगर 6 बाग करके अंदोल अध्यन करते हैं दोक्तरों तो 24 बाग हुआ फिर इसका भी 24 बाग क्योंकि जब हम पास्ट न्यूफ्लिक टेंज पढ़ेंगे तो उसका भी 6 बागों में पढ़ना पढ़ेगा पास्ट कॉंटिनुवस इस तरह से टोटल 24 बाग हो गए उसके बाद 24 रूल्स हुए टोटल यहां 24 रूल यहां 24 रूल और फ्यूचर का भी हम 6 बागों अध्यन करेंगे तो 24 रूल्स यहां हो गए तो टोटल इस प्रकार से बहुत्तर रूल हुआ दोस्तों इन सारे टेंसों पर मैं अलग से वीड बताओंगा वीड प्रैक्टिस टूटल प्रैक्टिस के साथ किस तरह से हम लोग अध्यां करते हैं कैसे अध्यां करेंगे हर नियम को कैसे अध्यां करेंगे दोस्तों इसके बारे में मैं डिटेल आज में बताया हूं बहत्तर नियम कैसे होते हैं इसके बारे में अब हर नि करिए थैंक्स फर वाचिं दिस वीडियो गाई